हलो दोस्तों वेलकम टू डीटीज वेंचा मेरा नाम दवल ठककर आज हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में और कुछ स्टॉक्स के बारे में जो शायद कल की मार्केट के अंदर एक अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं आपको पहले में निफ्टी के बार में बताना चाहूंगा कि निफ्टी आज जबी 9,350 के आसपास में ट्रेट गर रही थी तभी मैंने सारे क्लाइंट्स और सब्सक्राइबर्स को मेसेच किया हुआ था कि हो सकता है कि आज के दिन में निफ्टी के अंदर सेलफ पेस हो एक हाय रिजि के आसपास में हमने एक बाइपॉल भी जनरेट करके हमने हमारे क्लाइंट्स और सब्सक्राइबर्स को विजा हुआ है तो फिलाल अगर मैं यहां से निफ्टी की अगर मैं बात करना है तो निफ्टी स्पॉट 9,250 का जो क्लोजिंग धिया हुआ हुआ है वो एक काफी में सी निफ्टी में देखने नहीं मिलता और बैंक निफ्टी के अंदर 19,000 स्पॉट के नीचे का क्लोजिंग देखने नहीं मिलता तो हम यहां से एक अपसाइड रैली पकड़ के चल सकता है और मेरा मानना यह है कि वापस हम 9,500-600 की रेंज पर निफ्टी में आएंगे और बैंक 10,500 के उपर बैंक निफ्टी का आने वाले दो दिन के अंदर क्लोज आएगा तो अब मैं बात करूंगा स्टॉक्स के बारे में तो पहला मेरा स्टॉक होगा टाइटन टाइटन के स्टॉक्स की क्लोजिंग है 886 के आसपास 886 के आसपास और टाइटन का अच्छा खासा सपो 13 कीबीच का स्टॉक्स मेंटेन करके उसके बाद O NGC एक ऐसा स्टॉक है ओइग स्टॉक्स के अंदर 77 का बहुत अच्छा कासा सपोर्ट है और 73 72 73 का स्टॉक्स मेंटेन करके एक O NGC पर पोजिशन आप कर सकते हैं वाइंग साइड के लिए उसके बाद है कोटक के अंदर थोड़ा-बद आज हमने प्रेशर देखा था सेलिंग प्रेशर देखा था कोटक अब फ्लोज है लेवर 12.42 पे लेकिन कोटक के अंदर एक 1220.25 का काफी अच्छा कासा सपोर्ट है 1190 के स्टॉप लॉस से अगर 1225 के आसपास का आपको अगर पोटक के अंदर अगर सपोर्ट दिख रहा है तो आप उसमें लॉंग करके चल सकते हैं एक्सेस बैंक काफी प्रेशर के अंदर है एक्सेस बैंक की क्लोजिंग 303.89 और 90 के आसपास की है लेकिन मैं मान के चलूँगा यहां से अगर 405 या 8 अगर एक्सेस बैंक अगर आपको दिख रहा है तो एक बार रेजिस्टन्स काफी स्टॉंग है थोड़ा सेल बना के चलिएगा और उसके बाद में काफी अच्छा स्टॉप है मेरे रेडार पे उसका नाम है सीमेंस सीमेंस का क्लोजिंग है 1066 और सीमेंस का एक बहुत पी अच्छा सपोर्ट बनता हो दिखाई दे रहा है 1,040 के आसफास तो मैं मान के चलूँगा अगर कोई को इतके बनाना चाहता हैं सीमेंस के अंदर तो और स्टॉप्लाउस के साथ सीमेंस के बनाना चाहता है चल सकता है इसमें 1,500-200 रुप्शाल का इस अच्छाल देखने मिले अच्ट ने सीरीज के अदर तो फिलाल इन स्टॉक्स के अंदर मैं दो स्टॉक्स को स्पेशली डिटार पे रखने की बात करूंगा टाइटन और सिमेंस यह दोनों स्टॉक्स के उपर तल के मांकेट के अंदर आप खास ध्यान देगा और निफ्टी अगर 9150 और 80 के नीचे अगर प्लोज नहीं बनता है तो definitely यहां से हम 9600-700 का लेबल फिर से एक पर देख पाएंगे क्योंकि 9200 के नीचे के आजपास और 9300 के नीचे के आजपास में काफी निफ्टी के अंदर शॉट विल्डप हमें दिखाई देगा है थैंक यू थैंक यू सो मच पर वाचिक दिस वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को यूट्यूब पे जिसका नाम है डिटी वेंचर थैंक यू थैंक यू वेरी माच आपे प्रोफिटेबल वीक अहें